नमस्कार, स्वागत है आप सभी का current affairs के इस एपिसोड में। आज हम 22 जुलाई 2020 के टॉप 10 current affairs को डिस्कस करेंगे और इनसे रिलेटेड स्टैटिक जीके के जितने भी अलग एक्स्ट्रा क्वेश्चंस बनते हैं उनको भी हम डिटेल में जानेंगे। सबसे पहले करते हैं लास्ट वीडियो में जो क्वेश्चन पूछा गया था, हाल ही में किस राज्य ने मधु बाबू पेंशन योजना के तहत ट्रांसजेंडर समुदाय को शामिल किया है? तो इसका सही आंसर था ओडिशा। अभी ओडिशा राज्य ने मधु बाबू पेंशन योजना के तहत ट्रांसजेंडर समुदाय को शामिल किया था। अगला है आज की वीडियो का हमारा पहला क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य के राज्यपाल लालजी टंडन का निधन हो गया है? तो लालजी टंडन ये अभी तक मध्य प्रदेश के राज्यपाल थे। ऑप्शन बी इन क्वेश्चन का सही आंसर है। मध्य प्रदेश के राज्यपाल थे लालजी टंडन। पिछले काफ़ी टाइम से इनका इनकी तबीयत खराब थी और इनका लखनऊ में इलाज चल रहा था। जब ये बीमार थे तो उस टाइम पे मध्य प्रदेश के अतिरिक्त राज्यपाल का कार्यभार जो था वो उत्तर प्रदेश के राज्यपाल आनंदीबेन पटेल को दे दिया गया था। तो अभी प्रेजेंट टाइम पे जो मध्य प्रदेश के अतिरिक्त राज्यपाल हैं वो हैं आनंदीबेन पटेल। मध्य प्रदेश की बात है तो आप मैप में देखिए, ये है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश की कैपिटल है भोपाल। सीएम है शिवराज सिंह चौहान और गवर्नर अभी कौन है? आनंदीबेन पटेल। यूनिकैमरल स्टेट है, विधानसभा की 230 सीटें हैं, लोकसभा की 29 सीटें हैं और राज्यसभा की 11 सीटें हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने एमएसएमई मंत्रालय के साथ डेटा साझा करने के लिए समझौता किया है? तो अभी एमएसएमई मंत्रालय यानी micro small and medium enterprises मंत्रालय के साथ डेटा साझा करने के लिए सीबीडीटी ने समझौता किया है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का सही आंसर है। सीबीडीटी यानी central board of direct taxes. क्या है? Central board of direct taxes. तो central board of direct taxes ने एमएसएमई मंत्रालय के साथ डेटा साझा करने के लिए समझौता किया है। सीबीडीटी के प्रेजेंट टाइम पे अध्यक्ष हैं प्रमोद चंद्र मोदी। कौन है? प्रमोद चंद्र मोदी यानी पीसी मोदी। और बात एमएसएमई मंत्रालय की है तो प्रेजेंट टाइम पे एमएसएमई मंत्री कौन है? वो हैं नितिन जयराम गडकरी, जो सड़क परिवहन और जहाजरानी मंत्रालय के मंत्री भी हैं और एमएसएमई मंत्रालय के भी मंत्री हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है, हाल ही में खेल मंत्रालय ने स्वैच्छिकता को बढ़ावा देने के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो अभी खेल मंत्रालय ने स्वच्छता को बढ़ावा देने के लिए यूनिसेफ के साथ एक समझौता किया है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। यूनिसेफ के साथ समझौता किया है तो यूनिसेफ के कार्यकारी निदेशक को एग्जाम में पूछा जाता है। यूनिसेफ के कार्यकारी निदेशक हैं हेनरीटा एच फोर। कौन है? हेनरीटा एच फोर, ये नाम आपको याद रखना है। और बात खेल मंत्रालय की है तो प्रेजेंट टाइम पे हमारे खेल मंत्री कौन है? वो है किरण रिजिजू। कौन है? किरण रिजिजू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के पहले सार्वजनिक इलेक्ट्रिक वाहन चार्जिंग प्लाजा का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो ये भारत का पहला इलेक्ट्रिक वाहन सार्वजनिक जो है चार्ज इलेक्ट्रिक वाहन चार्जिंग प्लाजा है और इसका उद्घाटन नई दिल्ली में किया गया है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। नई दिल्ली में इसका उद्घाटन हुआ है और इसका उद्घाटन किया किसने है? तो हमारे प्रेजेंट टाइम के केंद्रीय विद्युत नवीन और नवीकरणीय मंत्री हैं आर के सिंह। कौन है? आर के सिंह। उन्होंने ही इस सार्वजनिक इलेक्ट्रिक वाहन चार्जिंग प्लाजा का उद्घाटन किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने छात्रों के लिए मनोदर्पण पहल का शुभारंभ किया है? तो अभी डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक ने छात्रों के लिए मनोदर्पण पहल का शुभारंभ किया है। डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक ये प्रेजेंट टाइम पे हमारे एमएचआरडी मिनिस्टर हैं, यानी मानव संसाधन विकास मंत्रालय है। इंग्लिश में बोलेंगे ministry of human resource and development. Present time पे मानव संसाधन विकास मंत्रालय या फिर शिक्षा मंत्री भी इन्हें बोल सकते हैं, वो है रमेश पोखरियाल निशंक। और इन्होंने ही छात्रों के लिए, छात्रों की मानसिक स्वास्थ्य की देखभाल के लिए मनोदर्पण पहल की शुरुआत की है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, हाल ही में किसने मिजोरम में जोरम मेगा फूड पार्क का उद्घाटन किया है? तो अभी मिजोरम में जोरम मेगा फूड पार्क का उद्घाटन हुआ है और इसका उद्घाटन किया है हरसिमरत कौर बादल ने। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का सही आंसर है। हम हरसिमरत कौर बादल ये हमारी प्रेजेंट टाइम पे केंद्रीय खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्री हैं। कौन है? केंद्रीय खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्री। जोरम मेगा फूड का फूड फूड पार्क ये पाँच हजार लोगों को प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से रोजगार देगा और करीब करीब पच्चीस हजार किसानों को लाभान्वित करेगा। बात मिजोरम की है तो मिजोरम के मुख्यमंत्री हैं पू जोरमथांग। कौन है? पू जोरमथांग।
और मिजोरम के राज्यपाल हैं P S Sreedharan Pillai. Question number seven है, किस मंत्रालय ने बारूदी सुरंग हटाने वाले उपकरणों की खरीद के लिए बी ई एम एल के साथ समझौता किया है? तो अभी रक्षा मंत्रालय ने बारूद सुरंग हटाने वाले उपकरणों की खरीद के लिए बी ई एम एल के साथ समझौता किया है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। रक्षा मंत्रालय ने समझौता किया है तो हमारे प्रेजेंट टाइम पे रक्षा मंत्री कौन हैं? राजनाथ सिंह। कौन है? राजनाथ सिंह। बी ई एम एल इसकी फुल फॉर्म क्या है? भारत अर्थ मूवर्स लिमिटेड। क्या है? Bharat earth movers limited. Question number eight है, हाल ही में आईसीसी के द्वारा टी ट्वेंटी विश्व कप को कब तक के लिए स्थगित किया गया है? तो अभी आईसीसी ने टी ट्वेंटी विश्व कप को साल 2022 तक के लिए स्थगित कर दिया है। अभी इसी साल 2020 में होना था टी ट्वेंटी विश्व कप, लेकिन कोविड नाइन्टीन के कारण इसे अभी 2022 तक के लिए स्थगित कर दिया गया है। आईसीसी ने इसे स्थगित किया है तो आईसीसी का हेडक्वार्टर है दुबई में। इसके प्रेजेंट टाइम पे सीईओ है मनु साहनी। क्वेश्चन नंबर नाइन है, हाल ही में सूरज कदे मरदा नहीं पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो अभी ये पुस्तक लिखी गई है किसके द्वारा? बलदेव सिंह के द्वारा। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। बलदेव सिंह ये साहित्य अकादमी पुरस्कार से पुरस्कृत हैं और इन्होंने यह पुस्तक स्वतंत्रता सेनानी उधम सिंह के कई पहलुओं पर लिखी है। उधम सिंह की पुण्यतिथि होती है 31 जुलाई को और इस बार 80वीं पुण्यतिथि है और इसी पुण्यतिथि के अवसर पर यानी 31 जुलाई को ही इस पुस्तक को औपचारिक रूप से लॉन्च किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेन है, हाल ही में किस केंद्र शासित प्रदेश ने मुख्यमंत्री घर घर राशन योजना को मंजूरी दे दी है? तो अभी अभी दिल्ली ने मुख्यमंत्री घर घर राशन योजना को मंजूरी दी है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। एक राष्ट्र एक ration card, one nation one ration card योजना के तहत इसको मंजूरी दी गई है। बात दिल्ली की है तो दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं अरविंद केजरीवाल और दिल्ली के लेफ्टिनेंट गवर्नर, क्योंकि यूटी जितनी भी होती हैं उनके लेफ्टिनेंट गवर्नर होते हैं, तो इसके लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं अनिल बैजल। ये इंपॉर्टेंट है। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में आयोजित हुई तीसरी जी ट्वेंटी वित्त मंत्रियों और केंद्रीय बैंक गवर्नर्स की बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया है? आपके पास ये चार ऑप्शन है, आपको इसका जवाब कमेंट बॉक्स में हमें बताना है। ये थी आज की हमारी current affairs की वीडियो। आपको ये वीडियो कैसे लगी आप इसे हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और अगर आपको ये अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे सब्सक्राइब कर लें और पास में लगे बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लें ताकि Daily Current Affairs की वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। Thanks for watching.